सभी को राम राम। हम ईश्वर के अंश हैं, इसे जानकर ऋषि मौन हो जाते हैं। वे किसी की निंदा नहीं करते, किसी को भी भला बुरा नहीं कहते और किसी का अमंगल नहीं सोचते। उनकी सारी कामनाएं आत्मा में ही समाहित हो गई हैं। वे परमात्मा के अतिरिक्त अन्य कुछ नहीं देखते और यही सर्वोच्च ब्रह्मज्ञानी का लक्षण है। सर्वोच्च देवताओं से लेकर निकृष्ट कीटों तक सभी विभिन्न रूपों में वही विद्यमान है। जो अपने भीतर ही आनंद पाता है, जो अपने भीतर ही पाने की इच्छा करता है, आत्मा की प्राप्ति ही सबसे बड़ी प्राप्ति है। मैं मुक्त हूँ, अतः सुखी होने के लिए मुझे अन्य वस्तु की आवश्यकता नहीं है। मैं चिरकाल से अकेला ही रहा हूँ, क्योंकि मैं मुक्त था, मुक्त हूँ और सदैव मुक्त रहूँगा। यही वेदांत है, यही अलौकिक सत्य है, यही ज्ञान है। सत्य की ही जय होती है, मिथ्या की कभी नहीं। ब्रह्म प्राप्ति का मार्ग केवल सत्य से ही रहता है, केवल वही सत्य विद्यमान है। जब मन शुद्ध हो जाता है, उन दर्शन करने योग्य सृष्टा ईश्वर परमात्मा रूपी स्वर्णिम ब्रह्म का दर्शन होता है। सारे कर्म रूपी अशुद्धियाँ धुल जाती हैं। परमात्मा हर परमाणु और सर्वत्र विद्यमान है। सभी वस्तुओं का सार तत्व और इस ब्रह्मांड का ईश्वर है। संपूर्ण ब्रह्मांड उन एकमात्र परमात्मा की ही अभिव्यक्तियाँ हैं। जब हम हर प्रकार के द्वैत भाव से, भले बुरे से, सुख दुख से, कष्ट और आनंद से ऊपर उठ सकेंगे और जान सकेंगे हम शाश्वत अपरिवर्तनशील असीम ब्रह्म हैं। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।